नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। अब आपको बता दें कि दिल्ली के साथ साथ जिस तरीके से दिल्ली की शराब नीति में भ्रष्टाचार का मामला सामने आया था, अब Punjab में भी इसी मामले को लेकर अब बवाल मच रहा है। बता दें कि अब Punjab की सरकार, भगवंत मान सरकार, जहां पर aam aadmi party की सरकार है, वहां पर भी नई शराब नीति को लेकर हंगामा खड़ा हो गया है, क्योंकि अब उस मामले में भी कथित भ्रष्टाचार का मामला निकलकर सामने आ रहा है, जिसके आरोप सुखबीर सिंह बादल लगा रहे हैं, शिरोमणि अकाली दल के नेता। तो अब ऐसे में अब आपको बता दें कि इससे जो है मुश्किलें बढ़ सकती है, क्योंकि पहले ही दिल्ली में नई शराब नीति को लेकर Manish Sisodia के ऊपर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है और इसी बीच अब Punjab को लेकर यह बड़ा खुलासा कि Punjab की भी शराब नीति को दिल्ली की शराब नीति की तरह भ्रष्टाचार से लिप्त करके बनाया गया है, ये अपने आप में कहीं ना कहीं अब kejriwal की मुश्किलें बढ़ा सकता है। एक तरफ उनके करीबी जो है Manish Sisodia, उनके ऊपर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है, तो एक जहां पर एक बार फिर से वो सत्ता में जो है अभी आए हैं, यानी Punjab, अब Punjab में भी भगवंत मान की मुश्किलें बढ़ सकती है। क्या है पूरा मामला, इसके बारे में हम जाइए विस्तार से बात कर लेते हैं। दिल्ली की शराब नीति में कथित भ्रष्टाचार को लेकर aam aadmi party और BJP के बीच खींचतान के बीच अब शिरोमणि अकाली दल के प्रमुख सुखबीर सिंह बादल ने Punjab की आबकारी नीति में पाँच सौ करोड़ रुपए के घोटाले का आरोप लगाया है। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने। गुरुवार को सुखबीर सिंह बादल ने इस मामले में CBI और ED की जांच कराने की भी मांग कर दी है और उन्होंने कहा है कि ED के पास वो कंप्लेन करेंगे कि इस मामले की जांच की जाए। सुखबीर सिंह बादल ने यह दावा किया कि aam aadmi party के नेतृत्व वाली Punjab सरकार ने दिल्ली मॉडल के मुताबिक ही आबकारी नीति तैयार की। साथ ही ये आरोप लगाया कि राजकोष को लूटने का तौर तरीका एक ही है। अकाली दल के प्रमुख ने कहा कि वो Punjab के राज्यपाल से मिलकर उनसे मामले में कार्रवाई करने का भी अनुरोध करें। उन्होंने कहा कि अब जब दिल्ली आबकारी घोटाले में एफ I R दर्ज की गई है तो Punjab के मामले में भी ऐसा ही किया जाना चाहिए। नीति निर्माता और नीति निर्माता समान है, सरकारी खजाने को लूटने का तरीका एक ही है। उन्होंने आरोप लगाया कि दिल्ली की तरह Punjab में भी शराब का लगभग पूरा कारोबार दो कंपनियों को सौंप दिया गया है। अकाली दल के प्रमुख ने आगे यह दावा किया कि दोनों कंपनियों के लाभ मार्जिन को दुगुना करने के लिए ये किया गया है। दिल्ली आबकारी नीति को लेकर दिल्ली में BJP और aam aadmi party के बीच तीखी नोकझोंक के बीच यह बात सामने आई है।
पिछले हफ्ते CBI ने आबकारी नीति में कथित अनियमितताओं के सिलसिले में दिल्ली के उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia के आवास पर भी छापेमारी की थी। वहीं पिछले हफ्ते Punjab विधानसभा में कांग्रेस विधायक दल के नेता प्रताप सिंह बाजवा ने पार्टी के अन्य नेताओं के साथ कहा था कि वो Punjab में आबकारी नीति की जांच की मांग को लेकर राज्यपाल से मिलेंगे। aam aadmi party दिल्ली के बाद अब Punjab में अपनी आबकारी नीतियों पर विवाद में घिरती नजर आ रही है। Punjab के पूर्व डेप्यूटी सीएम और शिरोमणि अकाली दल के अध्यक्ष सुखबीर सिंह बादल Punjab में शराब पॉलिसी को लेकर गंभीर आरोप लगाए हैं। बादल ने Punjab में शराब पॉलिसी के नाम पर पाँच सौ करोड़ रुपए के घोटाले का आरोप लगाया है। इसके साथ ही बादल ने इस मामले में CBI जांच और ED की जांच की मांग की है। बादल ने दावा किया कि Punjab में aam aadmi party सरकार ने आबकारी नीति बनाते समय दिल्ली मॉडल का पालन किया। उन्होंने कहा कि शियद Punjab के राज्यपाल से कार्रवाई करने की अपील करेगी। बादल ने कहा कि अब जब दिल्ली आबकारी घोटाले में प्राथमिकी दर्ज की गई है तो Punjab के मामले में भी ऐसा ही किया जाना चाहिए। नीति और नीति निर्माता समान है, सरकारी खजाने को लूटने का तरीका भी एक जैसा है। उन्होंने आरोप लगाया कि दिल्ली की तरह Punjab में भी शराब का लगभग पूरा कारोबार सिर्फ दो कंपनियों को दिया गया। बादल ने कहा कि नई आबकारी नीति बनाते समय आपके नेतृत्व वाली Punjab सरकार ने दिल्ली को अपनी पार्टी की सरकार का अनुसरण किया। सुखबीर बादल ने बड़ा आरोप लगाते हुए दावा किया कि चंडीगढ़ के होटल की पांचवी मंजिल पर राघव चड्ढा Punjab की आबकारी नीति को लेकर बैठक करते हैं। तीस मई को दिल्ली में Manish Sisodia के घर एक बड़ी मीटिंग हुई, जिसमें राघव चड्ढा, विजय नायर के अलावा Punjab के जो है फाइनेंशियल कमीशन और एक्साइज कमिश्नर भी मौजूद थे। Punjab की आबकारी नीति पर इससे अगली मीटिंग छह जून को फिर दिल्ली में Manish Sisodia के घर पर हुई। दिल्ली की दोनों कंपनियों के कहे अनुसार Punjab की आबकारी नीति जो है बनाई गई है और ये सरासर गलत है और इस पूरे मामले की अब जांच भी होनी चाहिए। ऐसे में साफ तौर पर आप समझ सकते हैं कि अब जो है इस मामले की जांच की बात कही जा रही है। पहले ही दिल्ली में नई शराब नीति को लेकर काफी ज्यादा बवाल देखने के लिए मिला। जिस तरीके से नई शराब नीति को लाया गया, लागू किया गया, इसके बाद से खुद दिल्ली के एल जी विनय सक्सेना को भी लगा कि इस पूरे मामले में घोटालेबाजी की गई है। इस पूरे मामले में कई सारी परेशानी जो है देखने के लिए मिल रही है और ऐसे में इससे बेहतर जो है इस मामले का यही किया जा सकता है कि इस मामले को ध्यान में रखते हुए जो है आपको बता दें कि उन्होंने कहा था कि CBI जांच के उन्होंने निर्देश दे दिए थे, जिसके बाद जांच आगे बढ़ी तो Manish Sisodia पर गिरफ्तारी की तलवार लटकने लगी। उनके घर जो है केंद्रीय जांच एजेंसी पहुंच गई, वहां पर उनके घर पर जाके कई घंटों तक पूछताछ की गई, उनके फोन, उनके परिवार के फोन, लैपटॉप जब्त कर लिया गया, उनकी गाड़ी में भी जो है तलाशी ली गई। इस दौरान यह खुलासा भी किया गया कि कई सारे ऐसे दस्तावेज भी यहाँ से हासिल हुए हैं जो कि एक सरकारी आदमी के घर पर नहीं मिलना चाहिए। जिसके बाद ये मामला जो है अभी आगे चल रहा है, मामले की जांच की जा रही है और लगातार जब भी पीसी की जाती है तो arvind kejriwal कहिए या arvind kejriwal के करीबी कहिए, वो सब यही कहते हैं कि दो से तीन दिन में Manish Sisodia को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, जैसे कि सत्येंद्र जैन को कर लिया गया था। तो अब देख सकते हैं कि भ्रष्टाचार को लेकर ऑलरेडी जो है दिल्ली सरकार की मुश्किलें बढ़ रही है, भ्रष्टाचार को लेकर ऑलरेडी arvind kejriwal सरकार घेरे में है और इसी बीच अब Punjab में अभी हाल ही फिलहाल में वो सत्ता में आई है और Punjab में भी अब नई आबकारी शराब नीति को लेकर जो है अब परेशानियां इनकी बढ़ती नजर आ रही है। अब नई शराब नीति Punjab में भी इनकी सरकार के लिए मुश्किलें बढ़ा सकता है, भगवंत मान को जवाबदेही हो सकते हैं। बीच में राघव चड्ढा का भी नाम आ रहा है, किस तरीके से वो मीटिंग करते थे। तो ये सारी बात जो है ये देखने लायक है कि किस तरीके से अभी आगे प्रोसेस करता है, क्योंकि शिरोमणि अकाली दल के जो नेता हैं सुखबीर सिंह बादल, वो कह रहे हैं कि जल्द ही ED के पास जाकर वो कंप्लेन करेंगे, CBI के पास जाकर कंप्लेन करेंगे ताकि इस पूरे मामले की जांच हो सके। उनके हिसाब से जिस तरीके से दिल्ली की शराब नीति बनाई गई उसी तरीके से Punjab की नई शराब नीति को बनाया गया और इस दौरान दो ही कंपनियों को सारा जो है दो कंपनी जो है उसे फायदा देने के लिए और जो जो पैसे है उसे डबल करने के लिए एक प्रॉपर मॉडल का जो है अनुसरण किया गया। और इस दौरान Punjab की नई शराब नीति को लेकर पाँच सौ करोड़ रुपए का घोटाला जो है वो किया गया है, जिसके लिए सरकार रिस्पॉन्सिबल है। और जिस तरीके से दिल्ली में अब नई शराब नीति को लेकर जांच की जा रही है, एफ I R दर्ज हो चुकी है, वैसे ही क्योंकि उसी मॉडल पर बेस करके Punjab में भी शराब नीति को बनाया गया है, तो उसी तरह से अब Punjab की भी नई शराब नीति को लेकर एफ I R दर्ज होनी चाहिए और इस मामले की जांच होनी चाहिए कि पाँच सौ करोड़ का घोटाला इन्होंने कब, कैसे और कितने लोगों के साथ मिलकर किया है। ऐसे में हमने आपको पूरा मामला जो है बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मुद्दा क्या है और अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।